स्टूडेंट, यहाँ पर देखिए इंडियन एयरफोर्स में वायु ग्रुप यहाँ पर AFCAT के लिए वैकेंसी आ चुकी है। तो आइए इस वीडियो में पूरा डिटेल में बात करेंगे और ये भी बात करेंगे कि Airforce XY group के लिए क्या सिस्टम अभी क्या होने वाला है। तो आइए पहले इस वैकेंसी के बारे में थोड़ा सा समझ लेते हैं कि क्या इस वैकेंसी के डिटेल्स है और कौन-कौन से लोग इस फॉर्म को भर सकते हैं। ये इसका नोटिफिकेशन है, आप देख सकते हैं, लेकिन थोड़ी सी सहूलियत के लिए हम चलते हैं सरकारी रिजल्ट डॉट कॉम वाली वेबसाइट पे। अब आप यहाँ पर देखेंगे कि ये जो नोटिफिकेशन है 19 तारीख का आया है बारह बज के बारह मिनट पर। तो आइए यहाँ पर देख लेते हैं एएफ का एंट्री के लिए जो है कि सभी जो कैंडिडेट्स हैं उनको दो सौ पचास रुपये भरना पड़ेगा, मतलब दो सौ पचास रुपये लगेगा फॉर्म को भरने में, ठीक है। लास्ट डेट जो है कि यहाँ पर है तीस छः दो हज़ार बाईस। एग्ज़ाम का नोटिफिकेशन आएगा अभी और एडमिट कार्ड भी आएगा। और यहाँ पर देखिए कोर्स स्टार्टेड जुलाई 2023 लिखा हुआ है। बात करते हैं वैकेंसी के डिटेल की। यहाँ पर देखिए AFCAT फ्लाइंग यहाँ पर जो है कि क्लियर नहीं किया गया है, टोटल क्या है वो बाद में मेंशन कर दिया जाएगा। ये सारे पूरा वैकेंसी के डिटेल है। यहाँ पर इंडियन एयरफोर्स एलिजिबिलिटी देख लेते हैं, ग्रेजुएशन होना जरूरी है। डियर स्टूडेंट, इसमें ग्रेजुएशन ज़रूरी रहता है AFCAT के लिए। तो आपका एटलीस्ट जो सबसे कम इसमें रिक्वायरमेंट है वो ग्रेजुएशन है। उसके बाद अलग-अलग पोस्ट के लिए अलग-अलग यहाँ पर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है। ये तो रही AFCAT की वैकेंसी की बात। बहुत से जो स्टूडेंट हैं जो XY वाले होंगे उनमें से ज़्यादातर स्टूडेंट जो है कि अभी किसी का ग्रेजुएशन में सेकेंड ईयर होगा, किसी का फर्स्ट ईयर होगा, किसी का थर्ड ईयर होगा, तो कंप्लीट नहीं हुआ होगा, तो कम ही लोग इस फॉर्म को भर पाएंगे। लेकिन एक वैकेंसी आई थी तो इसलिए आपको बताना हमें ज़रूरी लगा। अब देखिए यहाँ पर थोड़ी सी मुद्दे की बात कर लेते हैं। इंडियन एयरफोर्स की जो बात चल रही थी, यहाँ पर हम बात करेंगे अब एक्स और वाई ग्रुप की। ये जो AFCAT वाला है वो तो आप भरेंगे ही अगर एलिजिबल होंगे तो, और इसकी प्रिपरेशन भी हम करवाएंगे, ठीक है। तो ये जो लेवल होता है एक्स और वाई से कहीं हायर लेवल होता है। जब पहले जो Airforce XY का एग्ज़ाम होता था और एक घंटे बाद जो रिजल्ट बता दिया जाता था, तो उसमें जो बच्चे सेलेक्ट नहीं होते थे, तो चूंकि तुरंत ही रिजल्ट बताया जाता था तो इसलिए उनको धक्का बहुत ज़्यादा लगता था, मतलब दिल पे बहुत चोट आती थी। तो वहाँ पे जो सर लोग होते थे, जो एयरफोर्स वाले हैं, जो विंग कमांडर होते थे, फ्लाइंग विंग होते थे, उन्हीं के अंदर ये एग्ज़ाम कराया जाता था। तो वो ऐसे ही बच्चों को मोटिवेट करते थे कि देखिए आपका अगर ये लास्ट अटेम्प्ट रहा होगा तो आप घबराइए नहीं, हम आपको एक बार और मौका देते हैं एयरफोर्स में जाने के लिए, और वो मौका होता है AFCAT के रूप में। तो यानी कि आप जाइए, ग्रेजुएशन कीजिए और ख़ुद को तैयार कीजिए, और उसके बाद AFCAT के थ्रू अधिकारी बन के आप हमारे साथ काम कीजिए, ठीक है। तो ये होता है Airforce AFCAT के लिए। अगर आप XY नहीं क्वालिफाई करते हैं या कि फिर कभी आप एज चली जाती है, कोई भी प्रॉब्लम होता है, तो आप AFCAT के माध्यम से एयरफोर्स में जाने का अपना सपना पूरा कर सकते हैं। तो उसी सपने के लिए ये वैकेंसी है, आप इस फॉर्म को भर दीजिएगा अगर आप एलिजिबल होंगे तो। अब बात करते हैं कि सर XY की रिजल्ट कब आएगा। तो देखिए XY का रिजल्ट भी आने की पूरी संभावना यहाँ पर दिख रही है। हालांकि आप अब इसके ऊपर कुछ भी बोलेंगे तो आपको बुरा ही लगेगा और मुझे भी बुरा लगता है, क्योंकि इतने दिनों से वैकेंसी जो है कि उसका रिजल्ट और उसके बाद इनरोलमेंट लिस्ट जो है कि रुकी हुई है, तो इसके ऊपर कुछ भी बोलना आपके लिए मतलब बहुत ही आ, बुरा लगता है। आपको लगता है कि नहीं इतने दिन से सांत्वना दे रहे हैं, लेकिन अब आप देख सकते हैं कि ये नई नई वैकेंसी आई है और उसके बाद कुछ उम्मीदें बन रही हैं कि इस हफ्ते के लास्ट में या कि फिर अगले महीने के पंद्रह तारीख तक आपको कुछ ना कुछ अपडेट देखने को मिलेगा। हो सकता है कि रिजल्ट आपका डिक्लेयर कर दिया जाए। तो डियर स्टूडेंट, जिन लोगों का आ, मतलब XY जो लोग एग्जाम दिए हैं, जिनको लगता है कि नहीं हम पास हो जाएंगे, वो अपनी जीडी की तैयारी जरूर शुरू करें। इसके लिए आपको इसी चैनल पे आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी, ग्रुप डिस्कशन कैसे करें, क्या सारी चीज़ें, आप वहाँ पर ग्रुप डिस्कशन अपना जो है कि प्रैक्टिस करना शुरू कर दीजिए। और जिनको लगता है कि मेरा पेपर ख़राब गया था या जो अभी XY का जो है कि पहली बार एग्जाम देंगे, वो अपनी तैयारी अभी से शुरू कर दें, क्योंकि देखिए जब फॉर्म आ जाता है तो ज़्यादा वक्त नहीं मिलता है आपको। फॉर्म आने के बाद दो से ढाई महीने का समय मान के चलिए कि मिलेगा अधिकतम, तो उसी के अंदर आपको तैयार करना होता है खुद को। तो इसीलिए आप अभी से लग जाइए। तो हम कुछ ही दिन बाद जो AFCAT का जो जो फॉर्म आया है वह है, इसकी जब प्रिपरेशन कराएंगे तो जो आपको वोकेबलरी सेक्शन और तमाम चीज़ें जो प्रैक्टिस कराएंगे, वो जो चीज़ें हैं ना, वो आपको एयरफोर्स जो XY का जब आप एग्जाम देंगे, जब फॉर्म भरेंगे, तो उसके लिए काफ़ी वो बेनिफिशियल होगा, ठीक है। तो अपनी राय जो भी है आप कमेंट बॉक्स में यहाँ पर लिख सकते हैं, बाकी कोई भी डाउट हो तो आप हमसे पूछ सकते हैं, ठीक है। मिलते हैं फिर अगली वीडियो में डियर स्टूडेंट, तब तक के लिए अभी देखिए प्रॉब्लम ये है कि आप, आपका एक सवाल आ रहा होगा कि सर आपकी वीडियो बहुत कम आ रही है, क्योंकि क्या है ना कि हमारे यहाँ हमारे जो नाना जी थे बहुत ही क्लोज, मतलब नाना तो हैं ही, तो बहुत से लोगों की जो नाना होते हैं ना उनको क्या होता है कि मतलब ज़्यादा उनका लगाव नहीं रहता है, लेकिन यहाँ पर हमारे यहाँ बहुत ही हमसे उनसे लगाव था हम लोगों से, तो वो अभी एक्सपायर कर गए हैं, तो जिनकी वजह से काफ़ी व्यस्तता चल रही है। अभी दो चार दिन बाद उनका सब जो होता है अंतिम संस्कार का जो सिस्टम, वो तेरहवीं जो होती है वो सब ख़त्म होगी, उसके बाद मैं फ्री हो जाऊंगा, तो आपकी जो एक रेगुलर क्लास लगेंगे। बाकी आपके जो भी डाउट्स हैं आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, ठीक है। तो मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।